नवस्कार देश के करोडो नागरीक कोरोना वैस्ट्विक महामारी से बहुत बहदूरी से लड़ रहे हैं आज जिन हाइटेक स्टेट अप अब आर्ट टेस्टिंग फैसलिटी का लॉंच हुआ है उससे पश्यमंगाल, महराष्ट्र और उत्रप्रदेश को कोरोना के खिलाब लड़ाई में और ताकत मिलने वाली है साथियों दिल्ली, NCR, मुंबई और कोलकाता आर्थिक गतिविधियों के भी बड़े सेंटर है यहां देश के लाखों युवां अपने केरियर को अपने सपनों को पूरा करने आते हैं अब तीनों जगह टेस्ट की जो उपलब्द कैपसिटी है उसमें दस हजार टेस्ट की कैपसिटी और जूडने जा रही है अब इन शहरों में टेस्ट और ज्यादा तेजी से हो सकेंगे एक अच्छी बात ये भी है कि ये हाइटेक लेब्स सिर्प कोरोना टेस्टिंग तक ही सिमित रहने वाली नहीं है और ये बात बहुत महत्वपूर है भविश में हैपेटाइटीस बी और सी हैचाईवी डेंगो सहीत अनेक बिमारियों की टेस्टिंग के लिए भी इन लेब्स में सुविधा उपलब्द कराई जाएगी ऐसी व्यमस्ताएं तयार करने के लिए इंडियन काउंसिल अप मेडिकल रिसर्च आइसी एम आर और उससे जुड़े दूसरी समस्ताओं से सभी साथियों को भी मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों देश में जिस तरह सही समय पर सही फैसले लिए गए आज उसी का परणाम है कि भारत अन्य देशों के मुकाबले काफी संबली हुई स्थिति में है आज हमारे देश में कोरोना से होने वाली मुर्त्यू बड़े बड़े देशों के मुकाबले काफी कम है वहीं हमारे हां रीकवरी रेट अन्य देशों के मुकाबले बहुत जादा है और दिनों दिन सुधार भी हो रहा है आज भारत में कोरोना संक्रमीत होने के बाद ठीक होने वालों की संख्या करीब करीब दस लाख पहुँचने वाली है साथियों कोरोना के खिलाप इस बड़ी और लंबी लड़ाई के लिए सबसे मर्तपुन था कि देश में तेजी के साथ कोरोना स्पेसिफिक हेल्थ इंफास्ट्रक्टर का निर्माण हो इसी वज़े से बहुत शुरुवात में ही केंद्र सरकार ने 15,000 करोड रुप्य के पैकेज का एलान कर दिया था हाई सोलेशन सेंटर हो, कोवीड स्पेशल होस्पिटल हो, टेस्टिंग, ट्रेसिंग और ट्रेकिंग से जुड़ा नेटवर्क हो भारत ने बहुत ही तेज गती से अपनी शमताओं का विस्तार किया आज भारत में 11,000 से ज़्यादा कोवीड फैसिलिटीज हैं ग्यारा लाग से ज़्यादा आई सोलेशन बेट सें साथियों, जन्वरी में हमारे पास कोरोना के टेस्ट के लिए जहां मात्र एक सेंटर था आज करीब 1300 लेप्स पूरे देश में काम कर रही है आज भारत में 5,000,000 से ज़्यादा टेस्ट हर रोज हो रहे हैं और आने वाले हप्तों में इसको दस लाग प्रतिदीन करने की कोशिश हो रही है साथियों, कोरोना महमारी के दवरान हर कोई सिर्फ एक ही संकल्प के साथ जुटा है और वो संकल्प है एक एक भारतिय को बचाना है इस संकल्प ने भारत को हैरत अंगेच परणाम दिये विशेशकर, PPE, मास और टेस्ट किट्स को लेकर भारत ने जो किया वो सच्मुच में ये एक बहुत बड़ी सक्सेस स्टोरी है एक समय भारत में एक भी PPE कीट नहीं बनती थी आज भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा PPE कीट मेनिफेक्टर है सिर्फ छे महिना पहले देश में एक भी PPE कीट मेनिफेक्टर नहीं था आज बारा सो से जादा मेनिफेक्टर हर रोज पांच लाग से जादा PPE कीट बना रहे हैं एक समय भारत N95 मास्क भी बाहर से ही मंगवाता था आज भारत में तीन लाग से जादा N95 मास्क हर रोज बन रहे हैं एक समय था जब भारत वेंटिलेटर के लिए भी दूसरे देशों पर निर्भर था आज भारत में हर साल तीन लाग वेंटिलेटर बनाने की प्रोडक्शन कैपेसिटी विख्षित हो चुकी है इस दवरान मेडिकल ऑक्सीजन सिलिंडर्स के प्रोडक्शन में भी काफी मात्रा में वृद्धी की गई है सभी के इन सामुहीक प्रयासों की वज़े से आज न सिर्फ लोगों का जीवन बच रहा है बलकि जो चीजें हम आयात करते थे अब देश उनका एक्सपोर्टर बनने जा रहा है साथियों इतने कम समय में इतना बड़ा फिजिकल इन्फास्रक्टर खड़ा करना कितनी बड़ी चुनोती रही है इससे भी आप भली भातिव परिचित है एक और बड़ा चैलेंज था कोरोना के खिलाब रड़ाई के लिए देश में हुमन रिसोर्स को तयार करना जितने कम समय में हमारे परड़मेडिक्स आशा वर्कर्स एन्म आंगनवाडी और दूसरे हेल्थ और सिविल वर्कर्स को ट्रेंग किया गया वो भी अभुत्पुर्व है आज अगर भारत की कोरोना से लड़ाई को देखकर दुनिया अचम्बीत है बड़ी बड़ी आशंका एक गलत सभीत हो रही है तो उसका एक बड़ा कारान हमारे ये फुट सोल्जर भी है साथियों कोरोना के खिलाब लड़ाई में आज हम उस थिती पर आप पहुँच चुके है जहां हमारे पास जागरुकता की कमी नहीं है साइन्टिफिक डेटा का विस्तार हो रहा है सउसाधन भी बढ़ रहे है अब हमें राज्य के स्तर पर जीला ब्लॉक और गाउं के स्तर पर डिमांड और सप्लाई के मेनेजमेंट को और चुस्त दुरस्त करना है मजबूत करना है हमें मिलकर नया हेल्थ इन्फार्टो तैयार करना ही है जो हमारे पास गाउं गाउं में सरकारी और प्राइवेट डिस्पेंसरीज हैं क्लीनिक हैं उनको जादा सक्षम भी बना रहा है यह हमें इसलिए भी करना है ताकि हमारे गाउं में कोरोना से लड़ाई कमजोर न पड़े अभी तक गाउं ने इसमें बहुत अच्छा प्रद्रसन किया है और इसके साथ ही हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमारे कोरोना योधा किसी तरह की थकान का शिकार न हो हमें नए और रिटाइड जो भी प्रोफेशनल्स इस सेवा के लिए आगे आना चाहते हैं ऐसे प्रोफेशनल्स को हेल सिस्टिम से जोडने के लिए भी लगातार काम करना होगा साथियों आने वाले समय में बहुत सारे त्योहार आने वाले हैं हमारी ये उत्सव उल्लास का कारण मने लोगों में संक्रमन न फ्हेले इसके लिए हमें हर सावधानी रखनी है हमें ये भी देखते रहना होगा कि उत्सव के इस समय में गरीब परिवारों को परेशानी ना हो प्रधान मंत्री गरीब कलने अन्य योजना का लाप हर गरीब परिवार तक समय पर पहुँचे हमें ये भी सुनिश्चित करना है साथियों हमारे देश के टैलेंटेड वैज्ञानिक कोरोना वैक्षिन के लिए तेजी से काम कर रहे है लेकिन जब तक कोई प्रभावी दवा या वैक्षिन नहीं बनती तब तक मास्क, दोगज की दूरी, हैंड सेनिटाइजेशन की हमारा एक मात्र विकल्ब है एक प्रकारते एक मात्र हत्यार है हमें खुद भी बचना है और घर में छोटी बड़ी आयो के सभी परिजनों को भी बचाना है मुझे विश्वास है कि कोरोना के खिलाब रड़ाई हम सभी मिलकर लड़ेंगे भी और जीतेंगे भी एक बार फिर इन हाई-टेक्स सुविधाओं के लिए बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ आप सबका भी रड़े से बहुत-बहुत आभार वेक्त करता हूँ आप सबका भी रड़े से बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत